सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल बालाजी स्टाडियादा को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update वेल्कम तू बालाजी स्टाडियादा नमस्कार दोस्तो बालाजी स्टाडियादा में आपका स्वागता है जैसे के हम यूपी टैट सी टैट इनके जो प्रेक्टिस सेट हैं उनका स्वाविशन करा रहे हैं तो इससे पहले हमने हिंदी के अंतरगत प्रेक्टिस सेट नबर जाए वो 5 देखा था अगर आपने नहीं देखा है साइड में आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा कम्प्लीट प्लेलिस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको मिल जाएगी इसके लबा लाइव टाइमिंग जिसे नहीं पता है उसको मैं बता दूँ कि साम 8 वजे की जो है वो लाइव टाइमिंग है साम 8 वजे आपका कोई ना कोई एक प्रेक्टिस सेट जरूर सौलब कराया जागा या तो कोई प्रीवियस यहर या तो कोई टॉपिक वाइस जो है वो वीडियो तो साम 8 वजे आपको एक नाएक वीडियो अवश्य मिलेगा ये टाइम आपका फिक्स है तो आपके गहीं भी हो आपके पास नोटिफिकेशन ना भी पिले तब भी आप 8 बज़े डिरेक्ट चैनल पर आके वीडियो जो है वो लाइफ देख सकते हैं आज हम देखेंगे प्रेक्टिस सेट नमबर 6 हिंदी के टोटल 30 प्रस्ण 30 प्रस्ण में आपके 29 प्रस्ण है लास्ट वला प्रस्ण में तोड़ा सा गड़ बड़ी थी इसलिए मैंने उसको जो हटा दिया है तो चलिए शुरू करते हैं प्रस नमबर 31 प्रस्ण है आपका हिं अन लगा कर हिंदी नहीं सीखते हैं ये रीजन है हिंदी सीखने के प्रस्ण पर्तित उनमें अर उच्छी होती है या हिंदी बहुत कटिन भासा है आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा तो बात करें उत्तर की I hope अपक्तक अपने उत्तर सोच लिया होगा सही उत्तर ह कि प्राया हिंदीद और उनकी जो मात्र भासा है उसकी सनर्चना में जो है वो अंतर होता है इसलिए जो है उनको कटनाईयों का सामना करना पड़ता है अगला प्रसंद 32 देखते हैं निम्लिकित में से कौन सा उपन्यास का तत्व आपको बताना है नहीं है सौंदर्यान भूती, देशकाल, सैली या कथा वस्तू आपको बताना है कौन सा उपन्यास का तत्व जो है इन में से नहीं है बात करें उतर की तो जो सौंदर्यान भूती आप देख रहे हैं ये उपन्यास का तत्व जो है वो नहीं है तो यही आपका उप्शन नमबर वन जो इस संस्कृत के वे सब्द जो हिंदी में बिना किसी परिवर्तन के प्रियुक्त होते हैं, वे क्या कहलाते हैं? संस्कृत, तदभव, तदसम या देशाज़क. तो वे सब्द जो संस्कृत के हैं और हिंदी में जो है वो बिना किसी परिवर्तन के प्रियुक्त होते हैं, उन्ह क्या कहा जाता है उन्हें कहा जाता है तत्सम सब्द ये चीज़ हम आपको अलड़ी भी बता चुके हैं अगला प्रस्ण है 34 कि सरस्वती पत्रिका के संपादक जो है वो कौन थे स्याम सुन्दर्दास, महावीर प्रसाद दिवेदी, रामचंद्र सुकल या प्ताप नाराण मिस्र सरस्वती पत्रिका के संपादक जो है आपको बताना है बात कर लेते हैं, अगले परसंट 35 की, कि तुलसी दास जी ने अपनी रचनाओं में किसका वर्णन किया है, सिव का, कृष्ण का, राम का, या विश्णु का, तुलसी दास की जो रचनाओं हैं, उसमें किसका वर्णन जो है, आपको देखने को मिलता है, ये आपको बताना है तो यदि आपने राम आयर देखी होगी तो आपका यहाँ पर उत्तर बिल्कुल भी गलत नहीं होगा बात करें उत्तर की तो उत्तर क्या होगा option no.3 यानि कि राम अगला परसन देखते हैं 36 की दोहा कोस के रचाईता जो है वो कौन है चारा option है आपके लुईपा, जोईंदू, सरहपा या कनहपा आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा option A, option B, option C या option D बात करें चलिए उत्तर की कौन सा सही होगा सही उत्तर होगा आपका option no.3 यानि कि सरहपा दोहा कोस जो है उसके राचाईता कौन है सरहपा अगला परसन 37 देखते हैं विद्यारती सब्द में जो है वो कौन सी संदी है दीर्ग संदी है, गुर संदी है, अयादी संदी है या यड संदी है विद्यारती सब्द में जो है आपको संदी जो है वो बतानी है तो संदी विच्चेद करके आप देखेंगे तो इसली तरीके से आप इसे बता सकते हैं कौन सी संदी होगी विद्या प्लस अर्थी में दीरग संदी आपका option 1 जो है वो सही हो जाएगा अगला प्लस 38 देखते हैं रामायड का संदी विच्चेद जो है इनमें से जो है वो क्या होगा राम प्लस आयन राम प्लस आयन या राम प्लस यन या रमा प्लस आयन तो आपको रामायड का संदी विच्चेद बताना है इनमें से जो है वो क्या होगा बात कर लेते हैं उत्तर की तो रामयल का संधी विच्छेत क्या हो जाएगा आपका राम प्लस आयन यानि की ऑप्शन वन जो है आपका सही हो जाएगा अगला परस्ट थर्टी नाइन देखते हैं कि पदमासन में कौन सा समास है दंद समास है, कर्मधारे समास है, बहुब्रिये समास है या ततपुरुस समास है चार उप्शन है आपको बताना है कि पदमासन जो है उसमें कौन सा समास है पदमासन में जो है आपको समास बताना है बात कर लेते हैं चलिए उत्तर की कौन सा सही होगा सही उतर होगा आपका option number 3 यानि की बहुब्री समास यही जो है आपका सही हो जाएगा बात कर लेते हैं चलिए अगले प्रसंट 40 की इसके लाब आप वीडियो पसंद आ रहा तो प्लीज वीडियो को like भी जो है वो जरूर कर दीजेगा बात करें अगले प्रसंट 40 की की रड कुसल में समास जो है वो बताईए ततपुरुस समास, दौन्द समास, अवेई भाव समास या बहुब्री समास बात करें उत्तर की जो रड कुसल है उसमें कौन सा समास हो जाएगा तो उसमें समास हो जाएगा आपका option number 1 यानि की ततपुरुस समास, रड कुसल में जो है वो ततपुरुस समास आपका हो जाएगा अगला प्रसंट 41 कह रहा है कंदरा जो है वो किसका पर्यवाची है option है आपके पास गुफा, खोह, गुः या यह सभी तो कंदरा जो है वो किसका परहवाची है ये आपको बताना है चार आप्शन आपके यहाँ पर दे रखें आपको बताना है कौन सा सही होगा बात कर लेते चलिए उत्तर की सही उत्तर होगा आपका आप्शन नमबर वन यानि की गुफा कंद्रा जो है वो किसका परहवाची है गुफा का परहवाची जो है आपका हो जाएगा अगला परस्थन 42 देखते हैं कस्तूरी जो है वो किसका परहवाची है मरगमद का, मनसिज का, पंकुडी का या गुच्चा का आपको बताना है कस्तूरी जो है वो किसका परहवाची है तो कस्तूरी आपने काफी बार सुना भी होगा तो यह आपका प्रस्न गलत जो है वो नहीं हुआ होगा आज के प्रस्न के जो लेवल है काफी हाई है तो काफी लोग के जो है वो इसमें स्कोर जो है वो कम आने के चां कि अमर्स जो है, वो किसका पर्रहवाची है, प्रेम का, दिया का, संतोस का या कुरोद का, आपको अमर्स जो है, उसमें बताना है कि किसका पर्रहवाची है, बात कर लेते हैं चलिए उत्तर की कौन से सही होगा सही उत्तर होगा आपका option number 4 यानि की क्रोध अमर्स जो है किसका परहवाची है अमर्स जो है वो क्रोध का परहवाची है द्यान रखेगा अमर्स जो है आपका क्रोध का परहवाची हो जाएगा अगला प्रस्टान 44 कहा रहा है कि जंखरत किस सब्द का विलोम है निस्तब्द का, हलचल का, कमपन का या गूँज का जंखरत किस सब्द का विलोम है यह आपको बताना है बात करें उत्तर की, कौन सा सही होगा? सही उत्तर होगा आपका option number one यानि कि निस्तब्द जंकरत जो है वो निस्तब्द जो है उसका विलोम हो जाएगा अगला पसंद देखते हैं 45 कि धानड़ जो है उसका विलोम सब्द जो है वो क्या होगा सांत्वना, सहान भूती, तरास या अपनत्व आपको बताना है कि धांडास जो है उसका विलोम सब्द क्या होगा बात करें उत्तर की कौन सा सही होगा सही उत्तर होगा आपका उप्शन नमबर तीन यानि कि तरास धांडस जो है उसका विलोम क्या हो जाएगा तराज अगला प्रसन 46 है आपका गुड का विपरीत आर्थक सब्द जो है वो क्या होगा दोस होगा, निर्गुड होगा, सगुड होगा या स्वागुड होगा दोस, निर्गुड, सगुड या सवगुड में आपको बताना है कि गुड का विपरीत आर्थक सब्द जो है वो क्या होगा तो आप सभी जानते हैं किजी का गलत नहीं होना चाहिए कि गुड का विपरीत आर्थक या विलोम सब्द जो है वो दोस होता है भुगर्ब कहते हैं या ब्रह्मांड कहते हैं तो धर्ती और आकास के बीच का इस्थान जो आपको बताना क्या होता है बात करें उत्तर की अंतिरिच्र वायुयान, भुगर्ब और ब्रह्मांड में से सही उतर होगा आपका option number one यानि कि अंतरिच यही जो आपका सही हो जाएगा अगला प्रसंट 48 देखते हैं इसके लाब अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो please वीडियो को लाइक भी जरूर कर दिजेगा तक कि हमें और जादा से जादा motivation मिले हम और अच्छे से गणेम गिंती अंगीनत या अगर गन्यम तो जिसे गिंना असम्भाव हो है आप क्या कहते हैं उसे काफी बोल्चाल में भी आप ये सब्द यूजर करते हैं वो आपका हो जाएगा अंगिनत तो यही जो है वो सही हो जाएगा अगला प्रसंट 49 कह रहा है कि उलूक जो है उ उलू होगा, उलोक होगा या ओलूक होगा, तो उलूक का तदभव रूप आपको बताना है, उलूक यहाँ पर जो लिखा यह वो तदसम रूप है, बात करने चलिए उत्तर की, सही उत्तर होगा आपका option number two, यानि की उलू, उलूक का तदभव रूप क्या हो जाएगा, उलू अगला परसंट 50 देख लेते हैं कि दुस परिणाम में किस उपसर्ग का प्रियोग हुआ है, दुर का, दुस का, उद्ध का या उप का, आपको बताना है कि दुस परिणाम में किस उपसर्ग का प्रियोग हुआ है, बात करें उत्तर की, सही उत्तर होगा आपका option number two, यानि क दुस परिडाम में जो है वो दुस उपसर्ग का प्रियोग हुआ है अगला प्रस्न 51 देखते हैं कि निर भीमान में कौन सा उपसर्ग प्रियोगत हुआ है निर नी अभी या अभी आपको बताना है निर अभीमान में कौन सा उपसर्ग प्रियोगत हुआ है option a, b, c, d, 4 जो है आपको यहाँ पर दे रखें है बात करें उत्तर की सही उत्तर होगा आपका option number one यानि की निर निर जो है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा अगला पस्ट फिप्टी टू कह रहा है कि दिल का ताड़ करना मुहावरा जो है उसका क्या अर्थ है तुछ बात जो है उसको महातु देना, छोटी चीज को बड़ी कर देना, सच्चे व्यक्ति को जूटा साबित कर देना या निरलज होना देखी काफी बार इसमें आप जो real meaning निकालते हैं वो भी इसमें दे रखी होती है तो आपको मुहावरे के आधार पर जो है वो अर्थ देना है, इस चीज का जो है वो विसेश ध्यान रखिएगा तो आपको बताना है option ABCD में से जो है वो कौन जा सही होगा तिल का तार जो करना है उस मुहावरे का क्या अर्थ जो होगा बात कर लेते हैं चलिए उत्तर की, सही उत्तर गया होगा, सही उत्तर होगा आपका option number one, यहनि कि जो तुछ बात है उसको जो है वो महत्त देना आकला परसंट 53 जो है वो देख लेते हैं कि दातों तले अंगुली दबाना किस मुहावरे का अर्थ है पहला option है आपका आश्चर चकित हो जाना, दूसरा है आपका सरमिंदा होना, तीसरा है आपका मजबूर होना और चौता है आपका निरास होना तो दातों तले अंगुली दबाना का क्या होगा, यह आपको बताना है यह अप अब तक आपने उत्तर सोच लिया होगा, बात करें उत्तर की, सही उत्तर क्या होगा, सही उत्तर होगा आपका option number one यानि की आश्चर चकित होना, दातों तले अंगुली दबाना किस के मुहावरे का अर्थ हो जाएगा, आश्चर चकित होना जैसे कि हम आपसे सभी वीडियो में एक नएक प्रस्न जरूर पूछते हैं, तो इसी प्रकार आज के वीडियो का आपका प्रस्न है, जो कि आपको जो है, वो comment सक्षन में टाइप करके उत्तर बताना है तो बात करें, प्रस्न की, तो प्रस्न क्या होगा? आपको ये बताना है कि भारत भारती जो है, वो उसके रचनाकार जो है, वो कौन है? काफी अच्छा कोश्चन है, इसलिए मैंने यहाँ पर आपसे पूचा है, भारत भारती के रचनाकार कौन है? ये आपको जो है, वो comment section में type करके बताना है इसका जो अगला practice set आएगा वहाँ पर हम इस प्रस्ण को सामिल करेंगे वहाँ पर हम इसका उत्तर देंगे सभी लोग try अवश्य कीजेगा नहीं पता है तो इसको search करके तब जो है वो उत्तर type कीजेगा कहीं न कहीं search करने में भी चीजे आपको याद हो जाती हैं तो सभी लोग comment section में उत्तर जरूर पताईएगा चलिए बात करते हैं अब अगले प्रस्ण की अगला प्रस्ण 54 है सही वरतनी वाला सब्द चुनना है आपको आपको बताना अनुभिग जो है वो कैसे लिखा जाता है चार option आपके सामने देख रहे हैं आपको अनुभिग जो है वो बताना है कौन सा सही होगा कुछ गिने चुने word हैं जो गोंपिर के काफी पर पूछे जाते हैं तो उनको लिखने की practice अवश्च कर लिजएगा बात कर लेते हैं चलिए कौन सा सही होगा सही उत्तर होगा आपका option number 2 यानि की अनुभिग जो है वो इस प्रकार लिखा जाता है अगला परस्ण 55 कहा रहा है कि सही वर्तिनी वाला सब्द चुनिए आपको जो है वो समाद्रत बताना है कैसे लिखा जाता है आपको इन चारों option में समाद्रत कैसे लिखा जाएगा वो जो है बताना है चार option जो है आपके यहाँ पर दे रखे है थोड़ा सा अगर आप ध्यान दीजिए यहाँ पर आप दोनों option को सेम मतलब समझ लिएगा आप सोच रहे हैं यह समाद्रत यहाँ भी लिखा है समाद्रत यहाँ भी लिखा है परंत यहाँ पर बिंदी भी लगी उपर यह हो सकता हो आपको ना दिखाई दे रहे हैं इसलिए मैंने बता दिया बात करने चलिए उत्तर की कौन सा सही होगा सही उत्तर होगा आपका option number two समाद्रत जो है वो इस प्रकार लिखा जाता यही जो में रसों की संक्या जो है वो कितनी मानी जाती है यह आपको बताना है इसके लाब आप वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें और जो वेक्तिन नए हैं जो लोग नए आ रहे हैं चैनल पर यही वो अभी तक चैनल को सब्स्राइब नहीं किये ह कावश सास्तरों में रसों की संक्या कितनी मानी गई है यह जो है वो नौ मानी गई है अगला परसंद 57 देखते हैं चौपाई के प्रतेक चरण में कितनी मात्राएं होती है बारा, चौदा, सोला या अठारा चौपाई के प्रतेक चरण में आपको बताना है कितनी मात्राएं होती है प्रतेक चरण में आपको बतानी है बारा, चौदा, सोला या अठारा बात कर लेते हैं चलिए उत्तर की कौन सा सही होगा तो चौपाई के प्रतेक चरण में जो मात्राएं होती है वो बराबर होती ह और कितनी कितनी होती है यह जो है वो 16-16 मातरा होती है जैसे कि आपने एक 4 पाई देखी होगी उसके 4 पाई होते हैं जिस पर वो 4 पाई जो है वो टिकी रहती है वो 4 पाई जो है वो बराबर होते हैं तो उसी से आप इसको कनेट करके ध्यान रख सकते हैं कि 4 पाई और 4 पाई जो चारो इसमें चरण होते हैं चौपाई में वो भी बरावर होते हैं इसी प्रकार जो चारपाई है उसमें भी चारो जो पावे होते हैं वो बरावर होते हैं और साथ में मात्राएं वो भी धान रखेगा 16-16 मात्राएं होती हैं अगला प्रस्ण जो है वो 24, 26 या 28 अई होप अब तक आपने जो है वो इसका उत्तर सोच लिया होगा तो बात कर लेते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा सही उत्तर होगा आपका option number 4 यानि की 28 हरी गीतिका के पृट्टियक चड़ में जो है वो 28-28 मात्राएं आपकी होती है बात करते हैं अगले और इस वीडियो के last प्रस्ण की 59 नमबर 60 प्रस्ण नहीं है क्योंकि मैंने आपसे कहा था यहाँ पर टोटल जो है वो 29 प्रस्ण है तो 59 प्रस्ण आपका है निमलिकित पद्ध में कौन सा अलंकार है ये आपको बताना है माला फेरत जुग गया फिरान मन का फेर करका मन का डारी दे मन का मन का फेर ये आपको बताना है किसमें जो है वो कौन सा अलंकार होगा रूपक अलंकार होगा अनुपरास अलंकार होगा यमक अलंकार होगा या उलेख अलंकार होगा चार option आपके यहाँ पर आपको बताना है कौन सा जो है वो सही होगा तो मैं यहाँ पर आपको 5 सेकिन दे रहा हूँ ताकि आप दुबारा से यह जो लिखा हुआ है इसको पढ़ सकें पद्द को और अपने आधार पढ़ जो है इसे सोच सकें बात कर लेते हैं उत्तर की कौन सा सही होगा सही उत्तर होगा आपका option number 3 यानि की यमक अलंकार यहाँ पर आप देख रहे हैं मनका मनका दो बार आ रहा है और दो बार जब कोई सब्द आए और दोनों बार अर्थ जो है वो अलग-अलग होता है तब वहाँ पर क्या होता है यमक अलंकार अब देखी जो आप यहाँ पर पद देख रहे हैं इसमें जो है जो यह जो आप पद देख रहे हैं सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए किसका है दोहा तो यह दोहा जो है वो कबीर जी का है इन्होंने जो है इस दोहे में कर्मकान जो है उस पर करारा प्रहार जो है वो किया था इसमें अकर बात करें जो मैंने आपसे बोला कि यहाँ पर दोनों के अर्थ अलग-अलग हैं तो जो starting में मन का आ रहा है इसका अर्थ क्या है यहाँ पर मन यहाँ पर जो पहला वाला आ रहा है उसका अर्थ जो है वो मन से या कह सकते हैं मांसिक से परन्तु जो दुबारा वाला मन का आ रहा है इसका अर्थ क्या है माला में प्रियुक्त मूती से तो दोनों अलग-अलग आप यहाँ पर देख रहे हैं इसलिए आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा यमक अलंकार आई होप आपको चीज यहाँ से समझ में आ गई होगी इसका अगर आप अर्थ भी जानना चाहें तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर मन में सरद्धा ना हो तो हाथ में माला फेरने से कोई लाब नहीं है अपने मन का जो है वो मन्थन करें मन रूपी माला के मोती को फिराएं तो सारे जो फेर हैं वो मिट जाएंगे और जो सारी भाव बादा हैं वो पार हो जाएंगी यह जो है आपका जो आप पद देख रहे हैं इसका जो है वो अर्थ हो जाएगा तो इसी के साथ हमारे टोटल प्रसन जो है वो समाथ होते हैं टोटल हमने आज जो है 29 प्रसन बात की टोटल आपके कितने प्रसन सही रहे कमेंट सक्षन में लिखके जो है या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें जैसे कि आपको ऐसे ही प्रेक्टिस सेट प्रीवीसर पेपार इंपोर्टेंट वीडियो जो है वो मिलते रहें मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार थैंक्यू फर वाचिंग